Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और cracknow पर आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। धमाका वीडियोस की पार्ट थ्री है। हमने स्पोर्ट्स और जो संबंधित चर्चित स्थल या शहर हैं उन दो पार्ट्स को हमने देखा धमाका वीडियो में। आज हम देखेंगे इकोनॉमिक्स से संबंधित धमाका वीडियो और धमाका करेंगे अर्थव्यवस्था का आज। इसमें हम समितियां, पंचायती राज प्लान जो प्लानिंग होता है, योजनाएं और जो सम, बहुत से संयंत्र होते हैं, कहाँ पे क्या कौन सा उद्योग है, ऐसी कई सारी चीज़ों को हम इसमें कवर करेंगे जो बहुत हाईलाइटेड क्वेश्चंस जहाँ ते, जहाँ से आते हैं, चाहे वो योजनाएं हों या अन्य चीज़ें। तो अगर आपने पुरानी वीडियोस इसकी धमाका वीडियो की नहीं देखी है तो देख लीजिए, प्लेलिस्ट आपको मिलेगी cracknow स्पेशल धमाका वीडियोस की प्लेलिस्ट, वहाँ जाके देख लीजिए। पार्ट थ्री शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम समितियां देख लेते हैं। आजकल समितियों से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो गरीबी रेखा का आकलन करने के लिए लकड़वाला समिति, याद रखिएगा, लकड़वाला गरीबी रेखा का आकलन, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने के लिए लोगों का जो आकलन किया गया सुरेश तेंदुलकर। तो ये दोनों समितियां गरीबी रेखा से संबंधित है, लकड़वाला पुरानी है और सुरेश तेंदुलकर न्यू बनी थी उसके बाद में। गोईपोरिया समिति है बैंकिंग सेवा सुधार के लिए। नान जुनदप्पा समिति है जिसको नान जुनदप्पा भी बोलते हैं, रेलवे किराया समिति है। रंगराजन की कई सारी समितियां हैं, रंगराजन की आप एक जगह इकट्ठा करके पढ़िएगा। भुगतान संतुलन से यहाँ पे मैंने दिया है, आगे भी आपको मिलेंगी। रेखी समिति अप्रत्यक्ष करों से संबंधित है। राजमन्नार समिति केंद्र राज्य संबंध से संबंधित है। चक्रवर्ती संबंध समिति है मौद्रिक प्रणाली से संबंधित, यानी मॉनेटरी सिस्टम से। अब आ जाते हैं कुछ अलग चीजें देखेंगे। उद्योग दे रखे हैं एक तरफ और दूसरी तरफ औद्योगिक केंद्र, ये क्वेश्चन बहुत बनते हैं। तो पर्ल फिशिंग है तूतीकोरिन में, ऑटोमोबाइल्स पुणे, पोत निर्माण मुरमुगावो, ठीक है, मरमुगावो बोलते हैं इसको। इंजीनियरिंग सामान है पिंजौर में, यानी एक बार फिर से मैं इसको बोलूंगा, उद्योग और इसके केंद्र कहाँ पे हैं, तो पर्ल फिशिंग है तूतीकोरिन, ऑटोमोबाइल्स है पुणे, पोत निर्माण है मरमुगावो, इंजीनियरिंग सामान है पिंजौर में। अब अगले चार देखेंगे। सूती वस्त्र कोयम्बतूर, लोह इस्पात यानी iron and steel Rourkela, rail डिब्बा कपूरथला, तेल शोधन बरौनी। ये सब चार चार क्यों है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, मैंने डिट्टो क्वेश्चन को यहाँ पे उठा के रखा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिपीट क्वेश्चन आते हैं, आप ये सब जानते हो ऐसे सब्जेक्ट से, तो आप इनको रट के जाइएगा। कटनी सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, सूरत सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, चुर्क जो है ये सीमेंट उद्योग के लिए है, ध्रुव रिएक्टर कलपक्कम में है अवस्थित। तो ये ध्यान रखना आपको, कटनी सीमेंट उद्योग, सूरत सूती वस्त्र, चुर्क सीमेंट उद्योग और ध्रुव रिएक्टर है कलपक्कम में। आगे धमाका देखते हैं। सिंगरौली मध्य प्रदेश किसके लिए फेमस है? कोयला के लिए।
कजरहट चुनार यूपी, ये सीमेंट उद्योग के लिए। कोयाली बड़ोदरा गुजरात में है तेल के लिए। आनंद गुजरात में दूध के लिए। तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आप चीज़ों को समझ पा रहे हैं। अब फिर से एक बार समिति पे आएंगे। मैंने ऐसे क्यों किया हुआ है, एक तरफ से अगर समिति देता तो आपको बोरिंग हो जाता, तो थोड़ा इंटरेस्टिंग बना रहे इसलिए चीज़ों को बदल बदल के आपको ये दूंगा, ताकि आप एक बार लस्सी पिएं तो एक बार फिर पराठा खाएं, ताकि टेस्ट बदलता रहना चाहिए। तो गोस्वामी समिति है औद्योगिक रुग्णता की समस्या के लिए, यानी इंडस्ट्रियल सेक्टर में जब बीमारी जैसी चीज़ें आ जाएं तो गोस्वामी समिति बनी उस पर औद्योगिक रुग्णता की समस्या के लिए। जानकी रमन समिति है शेयर घोटाले की जांच के लिए। मल्होत्रा समिति है बीमा क्षेत्र में सुधार के लिए। और तारापुर समिति है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बैंकों में पूंजीगत खाते में जो रुपए की परिवर्तनीयता है उसकी जो मतलब रुपीस की कन्वर्टिबिलिटी के ऊपर सलाह दी थी तारापुर समिति ने, याद रखना आपको। ये आरजे चेलैया कर सुधार से संबंधित है, टैक्स रिफॉर्म, ये अभी पूछा भी गया बीपीएससी सीडीपीओ में। आर एन मल्होत्रा बीमा क्षेत्र में सुधार के लिए है, ये आरजे चेलैया एएओ में पूछा गया है, ठीक है। तो आरजे चेलैया कर सुधार, आर एन मल्होत्रा बीमा क्षेत्र में सुधार, दो आ गए बीमा क्षेत्र में, ये सब आप एक जगह करिएगा इसको। सी रंगराजन की सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों में शेयरों का विनिवेश, यानी पब्लिक सेक्टर में जो शेयर का डिसइन्वेस्टमेंट से संबंधित है, सी रंगराजन की कई सारी समितियां बनी इनकी, तो वो हर क्षेत्र में है सी रंगराजन। अब हम देखेंगे कुछ प्रकाशन प्रकाशित किए जाते हैं, तो थोक मूल्य सूचकांक को जारी करता है उद्योग मंत्रालय, ध्यान रखिएगा, थोक मूल्य सूचकांक उद्योग मंत्रालय। राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सीएसओ, ठीक है। करेंसी और वित्त संबंधी रिपोर्ट आरबीआई, ठीक है, ये देख लीजिएगा, इसको एनएसओ होगा, ये राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी एनएसओ, इसको मैं हिंदी इंग्लिश में बता दूंगा एक बार, कमेंट चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इसके लिए राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी हिंदी में ही ठीक है, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय इंग्लिश में मैं इसको एक बार बता दूंगा, ठीक है। करेंसी और वित्त संबंधी रिपोर्ट आरबीआई, आर्थिक समीक्षा संगठन वित्त मंत्रालय के द्वारा जो है जारी किया जाती है आर्थिक समीक्षा। योजना और कार्यक्रम, यानी किस योजना में कौन सा कार्यक्रम अपनाया गया, ये बहुत कई बार पूछा जाता है। प्रथम योजना में सामुदायिक विकास से संबंधित थी, द्वितीय योजना तीव्र औद्योगिकीकरण से संबंधित थी, तृतीय योजना आधारभूत उद्योगों का प्रसार से संबंधित थी, चतुर्थ योजना स्वावलंबन की प्राप्ति एवं स्थिरता के साथ समृद्धि से संबंधित थी। उसके बाद आता है पंचम योजना यानी पांचवी योजना। तो पांचवी योजना जो थी दोस्तों न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम से संबंधित थी, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, इतना याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें। अब आपको पता होगा इनकी कुछ योजनाओं की जो है समय अवधि पूछी जाती है, तो मैंने इसको इस प्रकार रखा है कि आप इससे निकाल पाएंगे। प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, तृतीय रखा है, फिर उसके बाद इकसठ से छियासठ, तो दो बीच वाली निकाल लेंगे, ठीक है।
उसके बाद है चतुर्थ, तो ये चौंसठ से चौहत्तर, और छठी पंचवर्षीय योजना अस्सी से पिचासी। अमूमन छठी पंचवर्षीय योजना बार बार पूछी जाती है, इसको आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रथम पंचवर्षीय इक्यावन से छप्पन, तृतीय पंचवर्षीय इकसठ से छियासठ, चतुर्थ उनहत्तर से चौहत्तर, छठी पंचवर्षीय योजना अस्सी से पिचासी, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। योजनाओं से कई बार पूछ लिया जाता है कौन सी योजना में कितनी वृद्धि दर रही, तो सिक्स्थ में पाँच पॉइंट सेवन परसेंट थी ग्रोथ, ठीक है, एक ग्रोथ रेट की बात कर रहा है तो सिक्स्थ में थी पाँच पॉइंट सेवन, सेवेंथ ईयर प्लानिंग में यानी सातवीं पंचवर्षीय योजना में छः परसेंट, आठवीं में छः पॉइंट आठ परसेंट और नौवीं में पाँच पॉइंट चार परसेंट ये वृद्धि दर रही है। ये बार बार क्वेश्चन रिपीट होता है। अब हम कुछ योजनाएं देखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण योजनाएं हैं ये। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना उन्नीस सौ निन्यानवे में आई थी, ये इंपॉर्टेंट है योजनाएं, याद रखना इनको। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार निन्यानवे में, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार उन्नीस सौ सत्तानवे में, तो पहले शहरी रोजगार फिर ग्राम स्वरोजगार, ठीक है, याद रखिएगा। जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी में और राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन ये दो हज़ार पाँच में आया था, ठीक है, national health mission rural दो हज़ार पाँच, इंपॉर्टेंट है ये चारों। अब संगठन से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन सा संगठन कहाँ है अब स्थिति, तो यूएनओ है न्यूयॉर्क में, ठीक है, डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है जेनेवा में, आईएलओ भी जेनेवा में है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन श्रम संगठन की बात हो रही है, एफएओ रोम में है, ठीक है, ओके। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगली चीज देखेंगे योजनाओं से, बहुत इंपॉर्टेंट योजनाओं को मैंने यहाँ पे कवर किया है, आप इनको नोट कर लीजिएगा। तो जल जीवन मिशन पंद्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, अग्निपथ योजना चौदह जून दो हज़ार बाईस को, ये वो योजनाएं हैं जो करंट में रही हैं और जो इम्पोर्टेंट हैं वो आगे आएंगी। तो जल जीवन मिशन पंद्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस, अग्निपथ चौदह जून दो हज़ार बाईस, पीएम जन आरोग्य योजना जिसको आयुष्मान भारत के नाम से जानते हो आप, तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को शुरू हुई। प्रधानमंत्री पोषण योजना उनतीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को शुरू हुई। पीएम उज्ज्वला योजना एक मई दो हज़ार सोलह को शुरू हुई, ठीक है। <clears throat> ये करंट की हैं, इनको याद करेंगे अलग, जैसे मैंने लिखी हैं आप अगर ऐसे ही लिख के याद करेंगे तो इजी होगा, क्योंकि इतनी योजनाएं रटना मुश्किल है, बट आप इनको दो तीन बार कर लेंगे तो वहाँ आप एलिमिनेट कर देंगे, ठीक है। आम आदमी योजना दो हज़ार सात में आई थी, ये पूछा हुआ पीसीएस में क्वेश्चन है। आम आदमी योजना दो हज़ार सात, आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना दो हज़ार इक्कीस में, <clears throat> प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना दो हज़ार इक्कीस, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना अभी हमने ऊपर देखा ये दो हज़ार अठारह में तेईस सितंबर, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना दो हज़ार पंद्रह में, ठीक है। चार चार का जो है क्रम बना के याद करिएगा, याद रहेगी आपको।
सुकन्या समृद्धि योजना 22 जनवरी 2015, अटल पेंशन योजना 9 मई 2015, मेक इन इंडिया 25 सितंबर 2014, प्रधानमंत्री जनधन योजना 2014। ठीक है, तो कुछ का आप अगर ईयर भी याद कर लेंगे तो भी काम हो जाएगा। Digital gender atlas for advancing girls education in India 2015 में जारी किया गया। अब आ जाते हैं <clears throat> कुछ इंपॉर्टेंट दूसरी योजनाओं पे। ये इनकी आप फुल फॉर्म देख लीजिएगा, इसी नाम से वैसे ही पूछी जाती हैं तो मैंने यही रखा है। ट्राईसेम उन्नीस सौ उन्यासी में शुरू हुई, आर एल ई जी पी जो है 1983 में शुरू हुई, जे आर वाई 1989 में और ई ए एस 1993 में। ये मैंने इसलिए नहीं लिखा है कि कुछ आपके लिए होमवर्क देना जरूरी है, नहीं तो आप जो है आराम की स्थिति में आ जाते हो। तो आप इनको सर्च करिएगा, इनकी फुल फॉर्म क्या है। क्वेश्चन इनसे सेम इसी पैटर्न में पूछा जाएगा, फुल फॉर्म नहीं दी जाती है इनकी जनरली। तो ट्राईसेम कब आया? 1979, आर ई एल जी पी आया 1983, जे आर वाई प्रोग्राम आया जवाहर ये रोजगार योजना 1989, ई ए एस 1993। ये देख लीजिएगा इनकी फुल फॉर्म क्या है। मनरेगा बहुत बार पूछा जाता है, 2005 में शुरू हुई थी ये, महात्मा गांधी नरेगा रोजगार प्रोग्राम है, 2005 से शुरू हुआ। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999 में, पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। रोजगार गारंटी योजना 2006 में, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000 में, कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अभियान 2001 में। ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान शुरू हुआ 2001 में, साक्षर भारत मिशन 2009 में, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड प्राथमिक शिक्षा के लिए चलाया गया 1987 में, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत हुई 1988 में। ठीक है, ये दो बार भी वीडियो देख लोगे तो आप वहाँ एलिमिनेट कर दोगे, ये मेरा वादा आपसे। पीएम वय वंदन योजना 2017 में शुरू हुई, पीएम रोजगार प्रोत्साहन योजना 2016 में शुरू हुई, स्वच्छ भारत अभियान 2014 से चल रहा है, मुद्रा बैंक योजना बहुत इंपॉर्टेंट है 2015 से चल रही है। <clears throat> सामुदायिक विकास कार्यक्रम बहुत बार पूछा जाता है, कब शुरू हुआ भारत में? 1952 में। प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण उन्नीस सौ सत्तावन में, जिला ग्राम विकास अभिकरण की विलेज स्कीम जो है 1999 में। ठीक है, उसके बाद महिला समृद्धि योजना 1993 में, महिला स्वशक्ति योजना 1998 में, राष्ट्रीय पोषाहार मिशन 2003 में, महिला समाख्या कार्यक्रम ये समानता के लिए चलाया जाता है 1988 में। तो ये महिलाओं से संबंधित स्कीम्स हैं, बहुत पूछी जाती हैं ये। ये मत सोचिएगा कि करंट की स्कीम पूछी जाती है, कि स्कीम कोई सी कभी से भी पूछ ली जाती है। अंधत्व नियंत्रण हेतु राष्ट्रीय कार्यक्रम अपनाया गया 1976 में, समन्वित बाल विकास योजना 1975 में, राष्ट्रीय कुष्ठ निवारण कार्यक्रम उन्नीस में शुरू हुआ। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन यानी नेशनल हेल्थ मिशन रूरल 2005 में, ये हम दूसरी बार देख रहे हैं, रिपीट हुआ है। मैंने इनको एक एक बार ही रखा है, रिपीट क्वेश्चंस को नहीं कवर किया है। वीडियो आज छोटा रखा है ताकि इसमें डाटा बहुत ज़्यादा है, आप इसको ग्रैब कर पाओ। और एक वीडियो इकोनॉमिक्स पे और ऐसी लाऊंगा जिससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके कवर हो जाएं। इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे नहीं जाते हैं, दस पूछे जाते हैं ज़्यादातर, और उसमें बहुत सारी जो है स्कीम्स और जो बजट और सर्वे होता है, इसलिए मैंने इस पे ज़्यादा डिटेल वीडियो नहीं दूंगा। एक दो हाईलाइटेड चीज़ें और रखी जाएंगी जो रिपीट होती हैं। उसके बाद इकोनॉमिक्स का चैप्टर बंद कर देंगे और साइंस उठा लेंगे। ठीक है, कैसा लगा ये वीडियो जरूर बताइएगा, शेयर करिए दोस्तों के साथ, और धमाका को आप भी धमाके की तरह फैला दो लोगों के साथ। Thank you so much for watching cracknow. Have a good day. जय हिंद।